पराबर टाइप 2 हम स्टार्ट करेंगे that is based on unsymmetrical supports पराबर बिफोर स्टार्टिंग इस टाइप I want everyone कि आप लोग टाइप पार्ट वन इसका वीडियो का देख ले that is formula list तो आपको यह easily समझ में आ जाएगा correct तो अगर आप formula list देखे रहोगे तू तो listen here एक question है Mumbai University का May 2008 काफी easy question है 4 marks के लिए इस टाइप में आते है question number 1 में compulsory question में होता है यह question correct अब question ऐसा है good student in an unsymmetrical cable of span 40 meter is loaded as shown मतला diagram दिया हुआ है find cable tension T at a rate of point D loaded 15 meter away from the left support A और यह question दिया हुआ है अपने को correct यह question अपने को दिया हुआ है तो यह अपना question हो गया यह इतना part question है अपना loaded है अगर आप दियाद से तकोँगे मैंने यहाँ पर VA force दिया यहाँ प्यायप मैंने HA force दिया है यहाँ पे मैंने HA force ्या यहाँ पे मैंने HA force दिया है यहाँ पे मैंने VA force दिया हुआ again I am repeating upward force दिया हुआ है प्रावल अब उसके बाद देखो तो देखो, first step आपके क्या करना है, verify whether the cable is profile is possible or not, करना कि L1 upon under root H1, बराबर, अभी L1 की value आपके कितनी है, 23.43 है, H1 की value कितनी है, 6 है, correct, तो इसको जब आप substitute करोगे, इसको के LC पे आप solve करो, तो आपको answer क्या आ रहा है, देखो जड़ा, 9.56 meter, अभी same essay, L2 upon, बराबर L2 upon under root H2 करके देखो, आपको answer कितना आएगा, 16.57 upon under root, ये 6 रहेगा, under root 3, तो इसका answer आपको आएगा, 9.56 meter, therefore, okay, ये satisfied हो गया, बराबर, दोनों safe आगया न अपना, correct, अब next step, अब हमको क्या करना है, student, as usual, जैसे आपने 3 हिंच unsymmetrical के लिए किया the solve, वैसे ही करना है, you have to take moment about A, आपक का equation मनेगा, HB और VB के term में, बराबर, और उसके बाद आपको क्या करना है, BC portion लेके, moment about C लेके, फिर वापस HB और VB का equation मनना है, दो equation मनाना है, आपको correct, and we'll start with the numerical, काफी easy numerical है, ध्यान से देखना हो जाएगा, और दोनों equation समटेसी solve करोगे, तो आपको HB और VB की value आ जाए गा, correct, फिर उसके बाद आपको section break करना है, D पे, और उसके बाद आगे solve करना है, correct, तो हम लोग start करेंगे, second step, और आपर, okay, this is our second step, अगर आप दियान से देखोगे, तो इसके अंतर first step क्या है, अपने reaction, first step अपने verify कर लिया, second step अपने reaction calculation चालो किया, तो reaction calculation में आप देखोग minus VB into 40 कैसे आए, देख लेते, आजाओ, अगर आप ध्यान से देखो, यह आपका supports है, correct, आपने moment about A लिया है, तो देखो, यह आपका force कैसे जा रहा है, anticlockwise जा रहा है, तो minus VB, और यह distance पूरा कितना है, 23 plus 16,57, करो Kelsey पे, 40 आएगा, correct, देखो, वापस दिखाता हूँ में, य अब आपका pen देखो, कैसा rotate हो रहा है, कैसा rotate हो रहा है, anticlockwise ना, correct, तो यह हो जाएगा, minus HB into 3, plus 10 into 40 into 40 by 2, क्योंकि वो UDL की value आगई, अगर आप ध्यान से देखोगे, तो यह देखो, यह UDL की value है, यहाँ पे, correct, यह UDL की value आगई, plus 10 into 40 into 40 by 2, correct, तो इससे आपको क्या ब 2 5s are 5 4s are into 40, आपको answer आएगा 8000, सबको मैंने minus से multiply किया है, देखो, equation जो बना था हुग, ऐसा बना था, minus 40 VB, minus 3 HB, plus, यह देखो, यह cancel करूँगा, मैं इसको यह 5 से, 5 into 4 4s are 16 into 5, 40 into 40 into 5, यह आएगा मेरा 8000, correct, और सब equation को मैं, उस साइड लेके गया, मैं, minus हो गया, और सब आपको minus से multiply करो, आपको first equation मन जाएगा, correct, we'll start with the step number 3, अब इसी के अंदर, देखो, अब आगे क्या करना है, आपको सिफ एक portion लेना है, BC portion, correct, यह आपने BC portion ले लिया, अगर आप BC portion देखोगे, तो आपने moment about C लिया, moment about C कैसे लिया, मैं समझा के देता हूँ, यह देखो, यह आपने moment about C ले रहे हो, तो V भी देखो, आपको कैसा गूम रहा है, बरावर, ऐसे गूम रहा है, minus, और आपका UDL कैसे गूम रहा है, clockwise गूम रहा है, और आपका HB कैसा गूम रहा है, clockwise गूम रहा है, correct, तो अभी देखो, minus VB, क्योंकि NT था न, मैंने HB बोला था clockwise गूम रह है था, equation 2 इधर है, अब Kelsey पे डालो, बरावर, solving equation 1 and 2 simultaneously, तो आपको दो value आजाएगी, that is HB and VB की value, बरावर, HB और VB की आपकी value आजाएगी, बरावर, फिर उसके बाद आपको क्या करना है, submission F of Y करना है, अगर submission F of Y देखोगे आप लो, बरावर, तो यह देखो, plus VA, minus UDL into distance plus VB, बरावर, इतना ही force आएगा उसके अंदर, तो आपको VA आजाएगा, correct, अब आपको tension at D लेना, तो करना कैसी आपको छोटा सा section A और D के बीच में बनाना है, HB VB की value डालना है, correct, तो आपको यहाँ पे HD और VD, HD और VD है, HD है और यह VD force है, यहाँ पे मिल जाएगा, कै summation F of X करके, summation F of Y करके, तो summation F of X अगर आप देखोगे student, यह देखो, summation F of Y देख रहे हैं, correct, plus VA, plus VD, minus UDL into distance, तो इससे मेरे को क्या आगया, VD आगया, summation F of X देखोगे, minus HB plus HD equals to 0, तो यह से आपको HD आगया, और tension in D का, formula HD square plus VD square, आपको tension at D आगया, काफी easy numerical है, एक बार आप इसको solve करके देखो,